नमस्कार दोस्तो आज का विशे है अहोई अश्टमी की व्रत कथा विधी और उसके महत्व के बारे में तो दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो व पूरे दिन व्रत रखती हैं इस दिन साइकाल तारे निकलने के बाद दिवार पर अहोई बनाकर उसकी पूजा करें व्रत रखने वली माताएं कहानी सुने कहानी सुनने के समय एक पट्टे पर एक जल से भरा लोटा रख लें एक चांदी की अहोई बनवाएं और उसमें द दूद भाज से पूजा करें। जल के लोटे पर एक सत्या काड़ कर एक कटोरी में सीरा और रुपे का बायना निकाल कर तथा हाथ में साथ दने गहों के लेकर कहानी सुनें। फिर अहोई को गले में पहन दें। जो पायना निकाला था उससे सासुजुके पाय लगा कर दे दें। देवाली के बाद किसी अच्छे दिन अहोई गले में से उतार कर जितने बेटे होएं उतनी बार बेटों का विवा हुआ हो उतनी बार दो चांदी के दाने उस अहोई में चैये यह व्रट छोटे बच्चों के कल्यान के लिए किया जाता है अहोई देवी के साथ स lawn सेंही और kung Ughke बच्चे के चित्र वी बनाएं या पूजा Pok passion दोरा छपे अहोई माता का पोस्चर खरीदें और पूजा करें तथा कहानी सुनें तो कथा शुरू करते हैं बहुत पुराने समय की बात है भारत वर्ष के एक दतिया नामक नगर में चंद्रभान नाम का एक साहुकार रहता था उसकी पत्नी का नाम चंद्री का था वे बहुत ही गुणवान, रूपवती, चरित्रवान और पवित्र थी उसके कई पुत्र और पुत्रियां हुई प्रन्तु वे सब की सब छोटी उमर में ही यमलोग को चले गए संतान के इस प्रकार मर जाने से वे दोनों बहुत दुखी रहते थे वे पती-पत्नी मन ही मन सोचा करते थे कि हमारे मरने के बाद इस वेभव का कौन अधिकारी होगा एक दिन उन दोनों ने निश्चे किया कि सब धन दौलत को त्याग कर जंगल में निवास किया जाए ऐसा निश्चे कर दूसरे दिन दोनों सब घर आदी भगवान भरो से छोड़कर जंगल को चल दिये चलते-चलते जब दोनों ठक जाते थे तब बैढ जाते थे फिर चलने लगते इस प्रकार वे दोनों चलकर भद्रिका आश्रम के सम्मीर एक शीतल कुंड के पास पहुचे वहाँ पहुचकर दोनों के ने मरने का निश्चे करके अनजल त्याग कर बैढ गए इस प्रकार बैठे-बैठे उन्हें साथ दिन हो गए साथमें दिन आकाश्वानी हुई कि तुम लोग अपने प्राण मत त्यागयो ये दुख तुम्हें पूर्ध जरम के पापों के कारण मिला है अते हे साहुकार अब तुम अपनी पतनी से अहोई अश्रमी के दिन जो कार्थिक क्रिशन पक्ष को आती है व्रत रखवाना इस व्रत के प्रभाव से अहोई नाम की देवी प्रसन होंगी और तुम्हारे पास आएंगी तब तुम उस देवी से अपने पुत्रों की दीरगायू मांगना व्रत के दिन रात्री को तुम राधा कुंड में सनान करना कार्थिक पक्ष की अश्टमी आने पर चंद्रिका ने बड़ी श्रद्दा से अहोई देवी कवरत धारन किया और रात्री को साहुकार राधा कुंड में सनान करने गया सावकार जब सुनार करके घर रोट रहा था तो रास्ते में अहोई देवी ने उसे दर्शन दिये और बोली सावकार मैं तुमसे बहुत खुश हूँ तुम मुझसे कुछ भी वर मांग लो सावकार अहोई देवी के दर्शन कर बहुत प्रसंद हुआ और कहा हे मा मेरे बच्चे कम उम्र में ही देव लोग को चले जाते हैं अता मैं दीरगायू होने का आशिरवाद दीजिए अहोई देवी ने कहा ऐसा ही होगा इतना ही कहकर अहोई देवी अंतर ध्यान हो गई कुछ दिन बाद सावकार के एक पुत्र पैदा हुआ जो बड़ा होने पर विद्वान बल्शाली प्रतापी तथा आयुश मान हुआ यदि किसी स्त्री के बेटा हुआ हो या बेटे का व साथ तेर कर अपने सासु जी के पाउन लगा कर उने दे देने सासु जी साड़ी और बलाउज अपने पास रख लें सीरा पूरी का बाएना बाट दें यदि लड़की के अन्य जगा हो तो उसके लिए बाएना वहीं भेज दिया जाना चाहिए कथा समात धन्यवाद